नमस्कार प्यारे बचों कैसे हैं आप सब लोग स्वागत है आपका अपनी इंगलिस के ख्लास में तो बेटा आज हम अपनी इंगलिस के क्लास में हमारा जो टोपिक चल रहा है घ्रामर का पंच्वेशन इसी को आगे बढ़ाते हैं तो अब तक हमने पढ़ा कि किस प्रकास से हम, जो हमारे sentences होते हैं, उन्हें हम punctuation की साहता से correctly लिख सकते हैं. हमने अब तक जाना किस प्रकास से हम punctuation marks का use करते हैं, capital letters का use करते हैं और full stop का use करते हैं, ending sign का use करते हैं. और कहां-कहां पर हम कोमास का use करते हैं, list of items को separate करने के लिए, दो sentences को separate करने के लिए हम किसका कोमा का use करते हैं. अगे हमने जाना कि किस प्रकास से हम identify कर सकते हैं कि हमारा sentence है वो correct है या नहीं है. इसके बद हमने apostrophe के बारे में पढ़ा कि हम apostrophe का use position के कर सकते हैं जब भी हमें किसी की position दिखानी हो, belongingness दिखानी हो कि कोई भी चीज जो है वो किस से belong करती हैं. तो उसके लिए हम apostrophe का use करते हैं. इसके बद हमने देखा कि हम जो हमारे singular होते हैं या plural होते हैं उनके साथ हम किस प्रकास से apostrophe का use करते हैं. जो words होते हैं जो s end होते हैं वहां पर हम cable apostrophe का use करते हैं वहां पर apostrophe के बाद s नहीं लगाते हैं बलकि जो हमारे ऐसे words होते हैं जो हमारे ऐसे end नहीं होते हैं उनके साथ हम apostrophe और s दोनों का ही use करते हैं. इसके बाद बिटा हमने देखा कि हम apostrophe का use short forms बनाने के लिए करते हैं किस प्रकाश से हम short forms बनाते हैं I am की short form बनाने के लिए हम क्या करेंगे apostrophe का किस प्रकाश से use करेंगे क्या उसका procedure होगा यह सब हमने जाना इसके बद हमने जाना था कि इसका जो procedure होता है जिसके यहाँपर R नोट को अगर हम Short Yellow में बनाती हैं So R और नोट को हमें बनाना है तो हम not को हम Shorten कर देंगे वहाँपर हम सबसे पहले O को हटाऎंगे उसको Short compare बना देंगे उसके बाद、 शोटन करने के बाद हम उसमें जो O जहाँब से हम हटाएंगे वहाँ पर हम apostrophe लगाएंगे उसके बाद उसको R के साथ हम combine कर देंगे और Rint हमारा बन जाएगे इसके बाद हमने देखा कि हमने match the following करके देखा कि हमें कितना पता है R note को हम किसे लिखेंगे Does note को हम कैसे लिखते हैं Did note को कैसे लिखते हैं इस note को हम कैसे लिखते हैं, मास note को कैसे लिखेंगे, इसके बाद हमने और practice की, जिसमें हमने I will, You will, He will, She will, We will, They will, I am, You are, He is, She is, We are, और They are, को हमने short form बना के practice की, जिसमें हमने देखा कि किस परकास से हम, जो words उसको shorten करते हैं, पहले और फिर combine करते हैं, इसके बाद हमने book work किया, इन sentences को हमें short form के साथ दुबारा से लिखना था, जो जो underlined words थे, इनकी आप एक बाद ध्यान देंगी, किस परकास से हम उनको short form बनाएंगे, I will finish my work now, I will, He is, कैसे बनाएंगे, Very good, You are a good student, You are के short form क्या होगी, Very good, You must not speak rudely, Must not है, Must not को कैसे आप short form बनाएंगे, We are not late, Are not के short form कैसे बनाएंगे हम, He did not play with us, Did not को कैसे हम short form करेंगे, कैसे इसके short form लेकिएंगे, So हमने apostrophe का यूज करते हुए, इन सभी की हमने short form क्या बनाएंगे, जैसे, I will, You are, Must not, Are not, Did not, इनको हम पढ़ भी short form में सकते हैं, I will, You are, Must not, Aren't, Didn't, इसके बाद हमने देखा कि apostrophe का हम किस परकास से यूज कर सकते हैं, जब हमें possession show करना हो, उसकी हमने exercise की, अब हम, आज जो हमारा topic है, इसको हम आगे बढ़ाते हैं, Punctuations, और आज हमारी जो आगली exercise है, उसे हम complete करते हैं, Punctuate and rewrite these sentences, इन sentences को हमें punctuate भी करना है, और इन्हें हमें punctuate करके दुबारा लिखना है, Use an apostrophe, apostrophe wherever necessary, जहां पर भी जरूरी हो, necessary क्या होता है, जरूरी, जहां पर भी जरूरत हो, हमें वहाँ पर apostrophe का use करना है, और इन्हें punctuate करना है, तो सबसे पहले हम जो punctuate करते हैं, हमने देखा है, कि punctuation में सबसे पहला letter हमारा capital होना चाहिए, commas का proper use होना चाहिए, apostrophe का use हम जहां पर भी कर सकते हैं, जैसे हम short forms लिखने के लिए करते हैं, position को show करने के लिए करते हैं, वहाँ पर होना चाहिए, ending sign हमारा proper होना चाहिए, चलिए देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पर है, where are you going, सबसे पहला जो हमारा point रहेगा, वो क्या होगा, w को हम capital में लिखेंगे, उसके बत, where are है, where are को हम short form कर देंगे, r का a हम हटा देंगे, यहाँ पर apostrophe का use करेंगे, और इसे combine करके लिखतेंगे, where are you going, अब यहाँ पर ending sign नहीं लगा हुआ है, अब क्योंकि, यह हमारा क्या है, very good, question है, question है तो क्या लगाएंगे, good, question mark का हम यहाँ पर use करेंगे, second देखते हैं, I am feeling hot, so I am feeling hot है, तो सबसे पहला जो काम है, हमारा I यहाँ पर छोटा लिखा हुआ है, जब कि किसमें आना चाहिए, very good, capital letters में आना चाहिए, और इसके जब short form बनाई है, I am, तो short form बनाते टाइम हम किसका use करते हैं, yes, apostrophe का use करते हैं, तो यहाँ पर apostrophe का use करेंगे हम, आगे देखते हैं, third, hurry, we won't the match, sorry, hurry, hurry, we won't the match, तो यहाँ पर अगर हम देखें बिटा, तो hurry है, पहला जो हमारा letter आएगा, first word का first letter आएगा, हमारा capital आएगा, hurry का h आप बढ़ा करेंगे, exclamation mark का आप use करेंगे, we won't the match, और last में हम ending sign का use करेंगे, next देखते हैं, there's a pencil, a book, and an eraser on my text, तो यहाँ पर अगर हम देखें, तो list of items हमारे पास है, सबसे पहली चीज़ हम यहीं करेंगे, यहाँ पर t जो है, यह हमारा small letters में है, तो इसको हम capital letters में लिखेंगे, there's, अब यहाँ पर shorten किया गया है, तो यहाँ पर हम apostrophe का use करेंगे, there और इसको यहाँ पर मिलाया गया है, तो इसका I हटाया है, तो I हटाया है, वहाँ पर हम apostrophe का use करेंगे, there's a pencil, अब pencil हो गई, एक item हमारा हो गया, उसके बद हम koma का use करेंगे, a book and an eraser on my text और last में हमने ends इसको use किया है next देखते हैं get me a glass of water get me a glass of water again हमारा जो first letter है वो कैसा होगा yes capital में होगा get me a glass of water और water के बाद हमारा ending sign यहां पर लग जाएगा चलिए आगे देखते हैं roses, lilies, poppies and daisies are flowers again यहां पर हमारे पास एक list of items है roses, lilies, poppies and daisies are flowers so यहां पर आप इन्हें कॉमा से separate करेंगे और क्योंकि यह हमारा एक proper noun है तो इसलिए हम इसमें capital letters में इसको लिखेंगे और last में हम ending sign का use करेंगे next देखते हैं who ate the cake question है who ate the cake पहला जो हमारा letter होगा वो हमारा capital में आजाएगा w का हम capital में लिखेंगे who ate the cake और cake के बाद हम question mark का use करेंगे 8 देखते हैं how old are you how old are you again हमारा जो first letter है वो capital होना चाहिए how old are you अब यहाँ पर भी हमारा जो ending sign है वो नहीं है ending sign हम क्योंकि question पूछा जा रहा है WH family words यहाँ पर आ रहे हैं तो यहाँ पर question mark का use करेंगे 9 देखते हैं I went to Delhi, Mumbai and Chini again यहाँ पर भी आपने क्या करना है हमारा जो first letter है I उसको हम capital में करेंगे और I अगर अकिला हमारा कभी भी आता है तो वो हमारे सा कैसा आता है very good capital letters में आता है so I went to Delhi अब Delhi, Mumbai and Chini तीन चीज़े हमारे पास है तो पहले को हम separate करेंगे कोमा से देली, कोमा दूसरी चीज़े एक ओर ध्यान देने की यहाँ पर है Delhi, Mumbai and Chini यह हमारे proper nouns है city के names है तो यहाँ पर इनको भी आप capital से लिखेंगे so first letter हमारे इनका भी capital होगा Delhi का D बढ़ा होगा Mumbai का M बढ़ा होगा और Chini का C बढ़ा होगा Delhi, Mumbai and Chini last को हमने end से use कर joint किया है उसके बद हमने last में ending sign full stop का use करेंगी क्योंकि यह एक simple statement है आगे दिखते हैं My best friend is Meera again my है first letter M हमारे capital हो जाएगा My best friend is Meera अब हमारा जो Meera है यह एक नाम है किसी लड़की का नाम है proper name है तो MB हमारा कैसा हो जाएगा capital हो जाएगा और last में हम ending sign क्या लगाएंगे yes, full stop लगाएंगे क्योंकि यह हमारा एक simple statement ही है simple sentence है चलिए आगे दिखते हैं read the telephone conversation जो telephone पर हुई बातचीत है between grandfather and Minnie जो grandfather और Minnie के बीच में हुई telephone की वरतलाप है उसे आप पढ़ेंगे then answer the questions that follows उसके बाद आपने जो questions आएंगे उसके बाद उनको आपने answer करना है सबसे पहले है good morning Minnie good morning Minnie Minnie कहती है good morning grandfather you are up early today कि आप सुबह जल्दी उठ गई हो आओ Minnie कहती है yes we are coming to see you कि हम आपको देखने आ रही है आप पढ़ते टाइम एक चीज़ और ध्यान देंगे यहाँ पर देखे you are को हमने short form में लिखा है जहाँ पर हमने we are को short form में लिखा है और उसकरद हम properly जो हमारा first letter है वो यहाँ पर हम capital में लिखा गया है और last में ending sign का भी use हो है तो मतलब punctuation के हिसाब से यह बिल्कुल correct है so yes we are coming to see you कि हम आप से मिलने आ रहे हैं I don't want to miss the train कि मैं train को miss नहीं करना चाहती you aren't late grandfather कहते है कि तुम अभी late नहीं हो there is a plenty of time plenty मतलब बहुत सारा so there is a plenty of time कि यहां बहुत सारा समय भी I still have to pack some books कि मुझे अभी कुछ books है वो पैक करनी है my bag is already already मतलब पहले से ही my bag is already so heavy मेरा bag जो है पहले ही इतना भारी है that कि I cannot lift it lift it मतलब उसे उठाना कि मैं उसे नहीं उठा पहूं grandfather कहते हैं don't bring your books कि तुम अपनी books मतले कराओ I have loads of story books for you कि मेरे पास तुमारे ले बहुत सारी story books हैं thank you grandfather धन्यबाद grandfather I will see you soon मैं आपसे जल्दी ही मिलती हूं goodbye mini come soon we will have lots of fun reading stories कि हम stories पढ़ते हुए काफी मस्ती करेंगे so यहाँ पर हमारे कुछ questions है जिनके answers अपने देने हैं पहला question हमारा है why did mini get up early कि mini सुबह चलती क्यों उठेगी what do mini and grandfather enjoy doing together what do mini and grandfather की mini and grandfather है वो क्या करना enjoy करते है doing together एक साथ करना enjoy करते है क्या करना enjoy करते हैं वो उसके बद हमारा second है underline the short forms used in conversation अबो तो underline करनी है आपको जो short forms है उनको underline करेंगे then write the full forms here उसके बद यहाँ पर आपने उनकी full forms को लिखना है तो बेटा अब इन questions को ध्यान में रखते हुए हम इस paragraph को दुबारा से बढ़ेंगे why did mini get up early mini सुबह जल्दी क्यों उठी थी what do mini and grandfather enjoy doing together कि mini और जो grandfather है वो क्या करना एक साथ करना क्या एक साथ करना पसंद करते हैं उसे वो enjoy करते हैं और दूसरा कि जो भी हमारी short forms है conversation में उनको हम underline करेंगे और उसके बद इनकी full forms को आपने लिखना है चलिए एक बार इन questions को ध्यान में रखते हुए दुबारा से इसे पढ़ते हैं Good morning mini Good morning grandfather You are up early today Yes, we are coming to see you I don't want to miss the train You aren't late There is plenty of time I still have to pack some books My bag is already so heavy that I cannot lift it Don't bring your books I have lots of story books for you Thank you grandfather I will see you soon Goodbye mini Come soon We will have lots of fun reading books So, आपने यहाँ पर ध्यान दिया होगा कि कौन कौन सी हमारी जो short form से यहाँ पर use की गई है इन्हें आप underline करेंगे जैसे सबसे पहले यहाँ यहाँ पर यू आर है उसके बाद वी आर है डू नोट है आर एंट है इसे परकास से आपने इन सभी को ढूनना है अपनी बुक में और उसके बाद आपको यहाँ पर उनकी जो फुल्फॉम्स हैं उन्हें आप लिखेंगे इसके बाद सेकेंड जो क्योशन है यहाँ भूलनी और कैना हुआ हाँ जो में लिलेखनी नुट उनकी जूर गैँ आफ煩 है यहाँ इर कूमनुई है यहाँ इसकी मालन खरािखनी लून के लिए यहाँ ओंना है तो बन्यद Kleider है वेहाँ वहाँ वṉ called यहा है यहाँ व्योग spiritually goodbye Minnie, come soon we will have lots of fun reading books so, they will have lots of fun while reading books so, our question is what do Minnie and grandfather enjoy doing together so, they enjoy reading books together so, bitta आप सभी इसे complete करेंगे revise करेंगे completely और उसके बाद आपकी जो short forms है यहाँ पर इनको आप पढ़ेंगे I am, I am वी आर को कैसे हम लिखेंगे short form में तो इन सभी short forms को आप अच्छे से पढ़ेंगे और इनने देखेंगे कि हम किस प्रकार से इने लिखेंगे तैंक यू अब। अबूद पर एक तैंक, भी करेंगे रिखेंगे यून हैे कर दोस्ताब